दोस्तों, ये दुनिया जितनी विचित्र है उतनी ही विविधताओं से भरी पड़ी है। लाखों करोड़ों प्राणी, पंछी, पेड़ पौधे हमारी पृथ्वी को समृद्ध बनाते हैं। हर एक की अपनी एक अलग ही विशेषता होती है। कुछ पेड़ या पौधे इतने खास होते हैं कि उन्हें देख हमें तो बस कुदरत को सलाम करने को जी चाहता है। आज दोस्तों हम कुछ ऐसे ही खास पौधों के बारे में जानेंगे जो इंसानी शरीर और उनके अंगों की तरह नजर आते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे universe adventure इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को दबा देना, जिससे आपको हमारी आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। Let's begin. पहले नंबर पर है एक्टिया पैकीपोडा। ये एक अजीब फलों के पौधों का नाम है जिसे डॉल्स आई भी कहा जाता है। इस पर लगने वाला फल किसी डॉल की आंख की तरह नजर आता है। ये पौधा पूर्वी उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, जो ज्यादा से ज्यादा 50 सेंटीमीटर तक बढ़ता है और चिकनी मिट्टी पर पाया जाता है। इस पौधे का फल इंसानों के लिए बेहद विषैला होता है, जो इंसानी दिलों से जुड़े स्नायु पर खासा बुरा प्रभाव डालता है, जिससे किसी को भी हार्ट अटैक आ सकता है, जो सीधा आपको मौत की ओर ले जा सकता है। दूसरे नंबर पर है साइकोट्रिया इलाटा। ये पेड़ मध्य और दक्षिण अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है। इस पे लगने वाले ये फूल लिपस्टिक लगाए किसी महिला के ओंठों की तरह नजर आते हैं। इसकी गंध और इसका आकार तितलियों और हमिंग बर्ड्स को खासा आकर्षित करती है। इसे हुकर्स लिप्स के नाम से भी जाना जाता है। मध्य अमेरिका में प्रेमी जोड़े ये फूल अपना प्रेम व्यक्त करने के लिए एक दूसरे को देते हैं। इस पौधे के पत्तों का इस्तेमाल स्किन रशेस और खांसी के लिए भी करते हैं। कई बार इस पौधे का इस्तेमाल सांस लेने की कठिनाइयां दूर करने के लिए भी किया जा चुका है। तीसरे नंबर पर है रोडोटस। रोडोटस ये मशरूम की एक प्रजाति है जिसे व्रिंकल्ड पीच मशरूम के नाम से भी जाना जाता है। ये कुछ कुछ इंसानी दिमाग और गुर्दों की तरह नजर आता है। इसकी सतह चिपचिपे पदार्थ से बनी होती है, जो काफी हद तक इंसानी शरीर के नसों जैसी दिखती है। इसका स्वाद बेहद कड़वा होता है, इसीलिए मशरूम होने के बावजूद इसे खाया नहीं जा सकता। ये मशरूम आमतौर पे Britain, Ireland, Italy, Germany, Poland और नॉर्थ अमेरिका इन देशों में पाया जाता है। चौथे नंबर पर है ऑर्क्यूलिया ऑरिकुला। ये आमतौर पे पेड़ पे पाया जाने वाला कवक होता है जो इंसानी कानों जैसा नजर आता है, इसलिए इसे जेली ईयर, लकड़ी का कान इस नाम से भी जाना जाता है। खास तौर पे जो बूढ़े पेड़ अपनी मृत्युशैया पर होते हैं उन पर यह कवक उग जाता है। 19वीं शताब्दी में इसका इस्तेमाल आंखों का संक्रमण, गले का संक्रमण और खांसी का इलाज करने के लिए किया जाता था। इसका इस्तेमाल कई चाइनीज खाने के पदार्थ में देखने को मिलता है, खास तौर पे चाइनीज सूप में। चीन में इससे कई प्रकार की दवाइयां भी बनाई जाती हैं। पांचवें नंबर पर है मॉर्सेला। मॉर्सेला एक प्रकार का खाने लायक मशरूम होता है जो जटिल इंसानी दिमाग की तरह नजर आता है। इसके बेहद स्वादिष्ट होने की वजह से अमेरिका में ये काफी लोकप्रिय है, जो सीजन में $20 पर पाउंड के हिसाब से बेचा जाता है। पर इसके जैसी दिखने वाली मशरूम की एक और प्रजाति होती है जो जहरीली होती है, जिसे खाया नहीं जा सकता। पर इन दोनों में जो फर्क होती है वो एक अनुभवी इंसान ही पहचान सकता है। और ऐसी ही नकली मॉर्सेला मशरूम से जुड़ी हजारों मौतें अमेरिका में साल भर में होती रहती हैं।
आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना न भूलें और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।